क्वेश्चन नंबर फोर जो है इंटीग्रल की Exercise 7.3 से लिया गया है, जिसमें sine cube two x plus one का इंटीग्रेशन हमारे को करना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर को जो है हम इस वीडियो में करेंगे। तो इसके लिए जो है आप वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए। अगर आपको इसी एक्सरसाइज के और वीडियो देखने हैं और इस पूरे चैप्टर के वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा इंटीग्रल है साइन क्यूब और टू एक्स प्लस वन, तो इसमें जो है आप क्यूब वाले का डायरेक्टली इंटीग्रेशन नहीं निकाल सकते साइन का, तो हम इसको जो है sine square two x plus one into में साइन टू एक्स करके टू एक्स प्लस वन करके लिख देंगे। तो ये हो जाएगा sine square two x plus one into में sine two x plus one d x. तो अब जो है sine square two x plus one है, इसे जो है आप sine square A plus cos square A is equal to one वाले फार्मूले से कॉस में बदल देंगे। तो साइन स्क्वायर ए जो है वन माइनस में कॉस स्क्वायर ए होता है। इसी तरह से sine square two x plus one जो है वो हो जाएगा वन माइनस में cos square two x plus one. तो इस तरह से इसको टू एक्स प्लस वन करके लिख देंगे और बाहर जो है ब्रैकेट के sine two x plus one आपके पास जैसा पहले ही लिखा था वैसे का वैसे लिख दिया जाएगा। अब जो है हम कॉस टू एक्स प्लस वन को जो है वो टी मान लेते हैं, तो इससे जो है हमारा जो है इंटीग्रेशन आसानी से हो जाएगा। तो हमने जो है यहाँ पे माना कि cos square two x plus जो वन है, cos two x plus one वो उसमें को टी के इक्वल मान लिया, तो जो वन माइनस में cos square two x plus one है वो वन माइनस टी स्क्वायर में बदल जाएगा। अब कॉस टू एक्स प्लस वन का डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो माइनस के sine two x plus one हो जाएंगे और टू एक्स प्लस वन का करेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में टू और आ जाएंगे, यानी कि minus two sine two x plus one d x equal to d t. अब जो है sine two x plus one d x जो है वो हो जाएगा माइनस के वन अपॉन में टू और इंटू में डी टी। तो इसका मतलब इसको जो है आप माइनस के one by two d t से sine two x plus one d x को रिप्लेस कर सकते हैं। तो आपके पास आगे one minus cos square two x plus one हो गया वन माइनस में टी स्क्वायर और sine two x plus one d x जो हो गया माइनस के वन अपॉन में टू डी टी। अब माइनस के वन अपॉन टू जो है कांस्टेंट है, इन्हें बाहर निकाल देंगे इंटीग्रेशन से और जो है वन माइनस में टेन स्क्वायर और डी टी आ गया। अब वन का जो इंटीग्रेशन है वो तो हो जाएगा टी और टी स्क्वायर का जो है, जो कि माइनस के टी स्क्वायर हैं, इसका इंटीग्रेशन जो है हम करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा टी क्यूब अपॉन में थ्री। तो इस तरह से आप इसे दोबारा से समझे कि वन का इंटीग्रेशन हुआ टी और माइनस में टी क्यूब अपॉन में थ्री जो कि टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन है, प्लस में कांस्टेंट सी। तो अब टी की जगह हम जो है cos two x plus one रख देते हैं, तो हमारे पास आया ब्रैकेट माइनस के वन बाई टू ब्रैकेट में cos two x plus one और माइनस में cos cube two x plus one upon में थ्री प्लस में कांस्टेंट सी। यही हमारा आंसर है। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर इसको आप और सिंप्लीफाई करके लिखना चाहते हैं तो इसको माइनस के one by two cos two x plus one और माइनस माइनस प्लस प्लस और वन बाई टू इंटू में थ्री प्लस के one by six cos cube two x plus one plus c करके भी लिख सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर क्लिक करें और दूसरे एक्सरसाइज के वीडियो आप देख सकते हैं।